RRB je की वैकेंसी दिमाग में जब भी आती है तब लगता है कि यार 2019 में पेपर हुआ था, 14 में पेपर हुआ था, 2023 में आएगा तो क्या पैटर्न चेंज हो जाएगा, कैसा पेपर आ सकता है। लेकिन मैं आप लोगों से सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूं, आप सभी को पता है कि RRB je का जो एग्जाम है उसका notification जुलाई में आने वाला है, जैसा कि आप लोगों को पहले से इसके बारे में बताया गया है। बट इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल बताऊंगा। आप लोग परेशान हो गए होंगे इसके कट ऑफ को देख करके, इसके पैटर्न को देख करके, लेकिन आज की वीडियो में कुछ और बेहतरीन बताने की कोशिश करूंगा। ध्यान से देखिएगा, ये हर एक उस एस्पिरेंट के लिए बहुत ज्यादा आवश्यक है जो कि RRB je इस साल टारगेट कर रहा है। ध्यान से अगर हम लोग देखें तो आप लोगों को पता है कि जुलाई में RRB je की वैकेंसी आने वाली है। ऐसा आप लोगों ने एक notification जरूर देखा होगा जिसमें बताया गया कि जुलाई से लेकर के सितंबर के बीच में जब आप लोग वैकेंसीज की बात करते हैं तो जूनियर इंजीनियर की वैकेंसीज देखने को हमें मिलेंगी। ठीक है, अब मुद्दा ही आता है सर कि हमें क्या-क्या पता होना चाहिए। मान लो मैं एक एस्पिरेंट हूं जो कि RRB je exam को टारगेट कर रहा हूं और मुझे कुछ नहीं पता, या फिर मुझे पता भी है तो मुझे अभी डिटेल में जानना है कि मुझे क्या-क्या पता हो, मुझे क्या-क्या जानना चाहिए इस एग्जाम को अच्छे से क्रैक करने के लिए। तो लिखा भी है मैंने, the basic details you must know, आपको क्या पता होना चाहिए। देखो, आप लोगों ने बहुत सारे एग्जाम के क्वेश्चंस देखे होंगे, लेकिन आरआरबी के पीवाईक्यूज अगर आपने अभी तक नहीं देखे तो अपनी स्ट्रेटजी इसके बिना बनाना तो बेवकूफी ही होगी। तो अगर सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कैसे क्वेश्चंस आते हैं, देखिए 2019 में इवनिंग वाली शिफ्ट में एक क्वेश्चन है आपका जो RRB JE CBT 2 का है कि grade of cement and concrete is expressed in, किस यूनिट के अंदर एक्सप्रेस करते हैं, जैसे मान लीजिए इसका आंसर ये आ गया। ठीक है, ऐसा एक ही क्वेश्चन नहीं, आगे भी अगर आप क्वेश्चन देखेंगे मिनिमम ग्रेड क्या होती है पीसीसी की, आरसीसी की, ठीक है, ये आपका 2019 में इवनिंग शिफ्ट में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, RRB je के अंदर। तो आप इसका आंसर दे सकते थे कि भाई पीसीसी के अंदर तो हम लोग कितना लेके चलते हैं मिनिमम एम फिफ्टीन, और आरसीसी के अंदर कितना लेके चलते हैं एम ट्वेंटी लेके चलते हैं। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं। यहाँ पे आपसे पूछा है मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होगा, IS code 456 2000 के अकॉर्डिंग, तो 5000 रूट एफसी के हो जाएगा। ये भी आपका 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। सेम ऐसे ही अलग अलग शिफ्ट के अंदर बता रखे हैं क्वेश्चंस। सेम आप लोगों को यहाँ पे जो पार्शियल सेफ्टी फैक्टर है वो आप लोगों से पूछा हुआ है, तो इसको भी आप लोग बता सकते हो। पूछा है फॉर कंक्रीट के लिए एंड the steel के लिए, तो कंक्रीट के लिए 1.5 एंड स्टील के लिए 1.15, ठीक है, तो ये आपका आंसर डी हो जाएगा इस जगह पे। सेम ऐसे ही इस क्वेश्चन को देखिए, आपसे पूछा है कि एम टेन का ग्रेड आपके पास में कितना होगा। सेम ऐसे ही आप लोगों से the term nominal stress in the strain stress strain curve for the mild steel, इसको क्या कहते हैं, जैसे एवरेज स्ट्रेस हो गया इसका आंसर। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन जब आप देखते हैं तभी आपको पता चलता है कि यार एग्जाम का एक्चुअल लेवल क्या है। ठीक है, तो देखो मैं मान लेता हूं कि आपका इस जुलाई के अंदर वैकेंसी आ जाती है, मान लेते हैं हम लोग कि जुलाई के अंदर आपकी वैकेंसी आ जाती है, तो अब अगर जुलाई के अंदर वैकेंसी आ गई तब आप लोगों को क्या पता होना चाहिए। देखो अब आपको इतना तो पता है कि सर यहाँ पे 100 क्वेश्चन का पहला पेपर होगा, ड्यूरेशन उसका 90 मिनट होगा, एक क्वेश्चन का एक नंबर रहेगा, ठीक है, और नेगेटिव मार्किंग 1/3 की है। मिनिमम क्वालिफिकेशन बहुत जरूरी है, आपके जनरल के लिए क्या होगा, ओबीसी के लिए, एससी के लिए, एसटी के लिए क्या रहने वाला है पता होना चाहिए। अब कोई भी एग्जाम को क्लियर कर रहे हो तो बेसिक फंडामेंटल जरूर पता हो कि जैसे अब मैं आप लोगों से ये नहीं कहूंगा कि ये तो सर बार बार हम देख चुके हैं, बिल्कुल देख चुके हैं, जिसने नहीं देखा वो डायरेक्ट आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पहला जो पेपर रहेगा सीबीटी 1, अभी तक हो सकता है पैटर्न चेंज हो जाए, लेकिन अभी तक जो पैटर्न था उसमें आपका RRB JE सीबीटी 1 जो आपका पूरी तरीके से ऑब्जेक्टिव होगा और इसमें आपका नॉन टेक देखने को मिलेगा, कोई टेक्निकल का क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। जब आप इसे क्लियर कर लेंगे आपका क्वालिफाइंग एग्जाम है, इसके मार्क्स आगे नहीं जुड़ेंगे। सीबीटी 2 जब एग्जाम देंगे आप लोग तो उसमें आपका टेक और नॉन टेक दोनों देखने को मिलेगा। पेपर टोटल आप लोगों का 150 मार्क्स का होने वाला है, ठीक है, ये चीज आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब साथ के साथ और क्या पता होना चाहिए सर, देखो जैसा मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले बताया कि अब इस एग्जाम में कितना आपके न्यूमेरिकल देखने को मिलता है, कितना थ्योरेटिकल क्वेश्चन। देखो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन और थ्योरेटिकल क्वेश्चन की अगर मैं आपसे बात करूं तो 95% थ्योरेटिकल क्वेश्चंस होते हैं और सिर्फ 5% के आसपास न्यूमेरिकल होते हैं, जो कि अभी तक के एग्जाम्स में देखा गया है। बट आगे के एग्जाम्स में क्या होता है उसके लिए हमें पहले से ही कुछ और बेहतर प्लान करना होगा, तभी हम लोग आगे इस एग्जाम को क्लियर कर पाएंगे। अगर आप सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट हैं तो आप ये भी देख सकते हैं कि 2019 में लास्ट जो लेटेस्ट इसका एग्जाम हुआ था आरआरबी का, उसमें कौन से सब्जेक्ट से ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए, कौन से सब्जेक्ट से कम क्वेश्चन पूछे गए, तो सारे सब्जेक्ट का वेटेज मैंने दिया हुआ है। इसका भी आप क्या देख सकते हो, यहीं कहीं आप लोग इसको स्क्रीनशॉट ले लेना और स्क्रीनशॉट के थ्रू आप लोग बात तक भी मदद ले सकते हो। इसे 2019 का ये सारे सब्जेक्ट का, कुछ सब्जेक्ट यहाँ पे लिखे, कुछ सब्जेक्ट आपके यहाँ पे लिखे हुए, ठीक है। देन उसके बाद अब आगे की चीजें समझ में क्या आनी चाहिए। अगर मान लीजिए आपको पता हो कि अब कैसे क्वेश्चन की तैयारी करना जरूरी है या फिर आपके पास कौन-कौन सा मटेरियल होना चाहिए इस एग्जाम को सच में क्लियर करने के लिए, तो आपके पास में एक मटेरियल जो सबसे जरूरी है वो है डिटेल्ड नोट्स। नोट्स बहुत जरूरी है इस एग्जाम के लिए। दूसरा, आपके पास शॉर्ट नोट्स होना बहुत जरूरी है क्विक रिवीजन के लिए। RRB JE पीवाईक्यू क्वेश्चंस होने बहुत जरूरी है सॉल्यूशन के साथ में, जो कि मैं आप मेरे official Telegram channel Devesh sir PW पे कनेक्ट करेंगे तो मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा। दूसरी चीज, स्टेट JE क्वेश्चन बुक आपके पास में होनी चाहिए, स्टेट के जो JE के एग्जाम्स होते हैं। दूसरा, स्टेट इंजीनियरिंग की AE एग्जाम के भी क्वेश्चन पेपर या बुक होनी चाहिए, या क्वेश्चन पेपर आपके पास होना चाहिए विद सॉल्यूशन। और लास्ट में है मॉक टेस्ट, ये आपके पास होना बहुत जरूरी है। आप हमारे RRB JE एक्सप्रेस बैच के साथ भी जुड़ सकते हैं अगर आपको लगता है कि मैं इस साल ये चीजों की मुझे आवश्यकता होगी और मैं एक बेहतर बैच के साथ जुड़ना चाहता हूं, ठीक है। तो RRB JE एक्सप्रेस स्पेशली आप लोगों के लिए डिजाइन किया गया है।
एक चीज और, अब आपको कौन से टाइप के क्वेश्चंस की तैयारी करनी चाहिए। देखिए आजकल का जो लेवल है वो बात थी 2019 की और वो वैकेंसी थी 2018 के आसपास की, लेकिन अगर मैं आपसे अभी बात करूं उन बातों को 5 साल हो चुके हैं, एग्जाम का लेवल कंपटीशन पूरी तरीके से बढ़ चुका है। तो अगर आपको तैयारी इस बार करनी है तो अब आपको माइंड में सेट करना पड़ेगा कि आसान, सिर्फ आसान क्वेश्चन से काम चलने वाला नहीं है। अब हमें कुछ अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन करने होंगे, जैसे कि डायरेक्ट डेटाबेस क्वेश्चन भी याद करने, जैसे कि आईएएस कोडल प्रोविजंस होते हैं। आपको स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी करने पड़ेंगे, न्यूमेरिकल बेस्ड भी करना पड़ेगा, असर्शन रीजन के क्वेश्चंस भी करने होंगे, true false and match the column, ये सभी टाइप के क्वेश्चन के ऊपर आपको पूरी तरीके से फोकस्ड होना पड़ेगा। देखिए इस एग्जाम में आप लोगों को एक बात बता देता हूं, इस एग्जाम में आप हर एक स्टेट में या कहूंगा रीजनल वाइज आपकी कट ऑफ निकलती है। आपको किस रीजन से भरना है फॉर्म, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। दूसरी चीज कि जब आप लोग पेपर दे तो पेपर एक जैसा आता है सबका, लेकिन आपकी जो कट ऑफ जाती है वो हर रीजन की अलग-अलग जाती है, इसीलिए आप लोगों को बहुत सूझबूझ से काम लेना पड़ेगा। देखिए अगर मैं, और एक चीज और, आप लोग जब कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि अरे सर आप हर 10 मिनट दिन में वीडियो बना देते हैं, यही आप लोगों के लिए एक आशा की किरण है। देखिए उम्मीद पर दुनिया कायम है, अगर हम लोग उम्मीद ही नहीं रखेंगे, अगर आपके अंदर ही हमारा काम है जोश जगाए रखना, आप लोगों के अंदर, आप लोगों के अंदर एक इग्नाइट पैदा रखना, जिससे कि आपका जुनून बरकरार रहे कि वैकेंसी जब भी आएगी मैं इस वैकेंसी को आने के बाद में बढ़िया तैयारी कर चुका हूं पहले ही, अब मैं और अच्छे से और स्पीड में लग जाऊंगा जब वैकेंसी आ जाएगी। ये एक स्पिरिट आपके अंदर होनी ही चाहिए। सो आई होप आप लोगों को ये बात मेरी अच्छे से समझ में आई होगी, कहां कहां पे किन किन चीजों का ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है। और साथ में आप मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, RRB JE की तैयारी को और बढ़िया से बूस्टअप करने के लिए देवेश सर पीडब्ल्यू नाम से आप सर्च करेंगे तो वहां पे मैं आप लोगों को जरूर मिल जाऊंगा, ठीक है। थैंक यू सो मच, मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर, इसमें और बेहतरीन स्ट्रेटेजी के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो का जो पीडीएफ है जिसमें कंप्लीट डिटेल है वो भी आप लोगों को मेरे official Telegram channel Devesh sir PW पे ही मिल जाएगी। Thank you so much, all the best.